हेलो दोस्तों, welcome back to the channel the new video. दोस्तों टीवीएस ने जो है लॉन्च कर लिया एक नया इलेक्ट्रिक स्कूटर जिसका नाम है टीवीएस एक्स। अब ये स्कूटर जैसे ही लॉन्च हुआ सब कुछ इंटरेस्टिंग दिख रहा था, सब कुछ अच्छा लग रहा था, लेकिन जब ये प्राइसिंग की बात जब सामने आ गया तब लोगों ने जो है बहुत सारा ओपिनियन शेयर किया कि ये जो है बहुत प्राइसी है। अब दोस्तों अगर इस स्कूटर के बारे में अगर पर्सनली मेरा ओपिनियन पूछोगे तो मुझे जो फील होता है वो ये है कि I am not so happy with the pricing definitely, and overall package के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है। एक ही एक बात जो मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है वो ये है कि टीवीएस ने बहुत अच्छा अटेम्प्ट लेके एक बहुत अच्छे से स्कूटर डिज़ाइन किया है, नो डाउट अबाउट it. लेकिन कहीं ना कहीं ये जो प्राइस जो इसके साथ जस्टिफाई नहीं हो रहा है। अगर आप प्राइसिंग देखोगे तो करीब करीब 2.5 लाख जो है इसकी एक शोरूम है, एंड टॉप ऑफ it आपको जो है चार्जर कुछ एक्स्ट्रा खरीदना पड़ेगा। अगेन कुछ प्रो पैक शायद वो भी आप अगर लोगे तो जिसमें टायर प्रेशर मॉनिटर और छोटे मोटे फीचर्स जो ऐड हो जाएगा। ये सब मिलाने के बाद फिर ऑन रोड की अगर प्राइस करेंगे तो लगभग जो है 3 लाख के आसपास आपको ये स्कूटर कॉस्ट पड़ जाएगा। अब इसमें प्राइस तो चलो ठीक है एक जगह पे है जिसकी वजह से लोगों को लगा कि एक्सपेंसिव है। ये प्राइस की जो एक्सपेंसिव चीज़ को, जो एक्सपेंसिव वर्ड को जस्टिफाई करने के लिए इन्होंने सबसे बड़ा मतलब जो ब्लंडर ये प्रोडक्ट के साथ कर लिया वो है Range. अब Range इसमें जो है क्लेम्ड Range दिखा रहा है कि 140, और हम सब ने देखा कि जितने भी सारे कार्स हो गया, स्कूटर्स हो गया, बाइक्स हो गया, जिसकी भी Range दिखाया जाता है जनरली वो जो है एक 30% कम ही, मतलब जो Range कंपनी मेंशन करता है वहाँ से एक 30% तो कम हो जाता है। तो उस हिसाब से 140 के हिसाब से होने से क्लोज टू जो मुझे लगता है 100 के आसपास Range आएगा, जो कि मैंने इवन, इवन कुछ यूट्यूब वीडियो में भी देखा जहाँ पे 54% की जो है चार्ज रिमेनिंग था। एंड वहाँ पे मैंने देखा अगर आप जो, जो फास्ट वाला, जो प्रो वाला मोड है, अगर उस पर आप चलाते हो तो वो प्रो मोड पे दिखा रहा था करीब आई थिंक अबाउट 45 की Range दिखा रहा था, 57% बैटरी में 45 की Range, मतलब लगभग आप बोल सकते हो कि करीब करीब 85 किलोमीटर जो है आपको मिलेगा पूरा चार्ज में अगर आप परफॉर्मेंस लेवल पे चलाओगे। अब देखो यार 85 किलोमीटर अगर आप देखोगे, ये जो 85 दिखता है ट्रस्ट में, अगर आप जैसे बैंगलोर जैसी जगह पे या फिर कोई भी बड़े सिटी में रहते हो तो वहाँ पे 85 एक्चुअली कुछ नहीं होता है। इसमें आपको वही सेम लेवल ऑफ वो एंग्जाइटी आने लगेगा, क्योंकि क्या होता है एट सम पॉइंट ऑफ के बाद जो है स्कूटर जो है चला जाएगा इकोनॉमी मोड पे, फिर आपको लगेगा कि यार परफॉर्मेंस तो है लेकिन एक्चुअल में वो पीक परफॉर्मेंस आप शायद इंजॉय करोगे मे बी 50 किलोमीटर्स या 55 किलोमीटर्स तक, उसके बाद फिर डिफॉल्ट वो चला जाएगा फिर इकोनॉमी मोड, जनरली ऐसे ही होता है। तो इसमें ये एंग्जाइटी इशूज आएगा। अब देखो परफॉर्मेंस की बात यहाँ पे किया जाता है तो ऑब्वियसली बात है कि आप एक परफॉर्मेंस स्कूटर लेके तो उसको आप मतलब जो इकोनॉमी मोड पे नहीं चलाओगे, तो आप हमेशा कोशिश करोगे यार कैसे मतलब पूरा परफॉर्मेंस मुझे मिले। इनका अगर टॉप स्पीड देखोगे वहाँ पे भी इन्होंने कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं किया है। मुझे जो पर्सनली लगता है कि यार स्कूटर के डिज़ाइन पे बहुत अच्छा काम किया। Top speed by the way इनकी मेंशन टॉप स्पीड है 105। अगर आप देखोगे ओला उससे फास्ट है, मतलब करीब दस पंद्रह दस किलोमीटर आई थिंक ज़्यादा फास्ट है। एथर भी अगर देखोगे वो भी लगभग 100 तक आ जाता है, क्योंकि लास्ट टाइम हमने जो है 450 की एस वेरिएंट जो थोड़ा सस्ती वेरिएंट है वो मैंने हाईवे पे चलाया था, तो उसका भी 95 की स्पीड टॉप स्पीड आ जा रहा था। तो I think कि ओला में भी शायद मेरे ख्याल से अगर आप फोर फिफ्टी एक्स को लोगे तो हो सकता है कि 95 से 90 से 100 के बीच आ जाएगा। तो देखो एक और बात इसमें मैं एक शेयर करना चाहूँगा कि देखो जनरली जो स्कूटर के साथ हमारा क्या है, देखो हम जब परफॉर्मेंस की बात करते हैं, पहली चीज़ है अगर आप आपके स्कूटर को रेस्ट्रिक्ट कर दे तो this is going to be a city मतलब सिटी वाली राइड वाली स्कूटर या कम्यूटिंग डिवाइस, डेफिनेटली ये तो टीवीएस नहीं बोल रहा है कि ये कम्यूटिंग है, they wanted to cater to a niche segment, but niche की बात भी करेंगे कि किस तरह की कंपनियाँ निश बना सकते हैं, लोग जो है एक्सेप्ट करेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन बात यह है कि आपने अगर अच्छा परफॉर्मेंस दिया और उसमें अगर बैटरी लाइफ नहीं है तो ये कोई पॉइंट नहीं बनता है, क्योंकि आप इसको जस्ट इमेजिन करो आप इसको सिटी से बाहर ले ही नहीं जा पाओगे। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे घर से जो नंदी हिल्स में अगर जाता हूँ तो वहाँ पे भी करीब करीब फिफ्टी किलोमीटर्स के आसपास हो जाता है एक साइड का। एंड ऑब्वियस सी बात है अगर नाइन्टी नाइन्टी फाइव किलोमीटर आपकी Range टोटल आ रहा है तो आपकी प्लानिंग ऐसा होना चाहिए कि मिनिमम मतलब आप जो है एटी या सेवेंटी फाइव किलोमीटर का डिस्टेंस प्लान करके चलना चाहिए, नहीं तो फिर आप you may get stuck, मतलब वो एंग्जाइटी आता रहेगा, तो वो है दिक्कत। तो उसी वजह से क्या है, इवन तो आपके पास एक परफॉर्मेंस स्कूटर तो रह जाएगा, लेकिन आप इसको लेके कहीं जा नहीं पाओगे। जस्ट that कि आप वही ऑफिस जा सकते हो, जाना आना कर सकते हो, वो सब कर सकते हो, लेकिन उसके लिए is it worth paying three lakh rupees, that is the biggest question. Trust me दोस्तों, अगर ये सेम स्कूटर पे इन्होंने जो है आईसी इंजन के साथ अगर आ जाते and this could have been a very good scooter, मतलब जो जो लोग एंटॉर्क चला रहे हैं on they are happy and the Ntorq के ऊपर इनको अभी अपग्रेड करना चाहिए, उस हिसाब से this could have been a fantastic scooter. And I could have also considered कि एक काइंड ऑफ मैक्सी स्कूटर जो है इंडिया में लॉन्च हुआ, मतलब एक अच्छा परफॉर्मेंस वाला लॉन्च हुआ, that could have been a fantastic option. But considering it's a electric scooter and there is no range and we are talking about peak performance only, and then again हम लोग ये भी बोल रहे हैं कि यार टॉप स्पीड जो एक सौ पाँच है, तो ये सब कुछ मिलाने से ओवरऑल मुझे लगता है कि यार टीवीएस ने ना जो एक हरी में जैसा एक प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया, तो किसी भी एंगल से except the looks and the gut, मतलब गट फीलिंग तो है डेफिनेटली टीवीएस को जो जिन्होंने ऐसा एक प्रोडक्ट बनाया, उसके अलावा मुझे प्रोडक्ट जो है प्रैक्टिकल नहीं लग रहा है। आप लोग डेफिनेटली कमेंट्स में बताएं कि आपको प्रैक्टिकल लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अब टीवीएस अगर बोलने लगा कि यार ये हम जो है ये कम्यूटर स्कूटर नहीं बना रहे, हम लोग इसको जो है खाली निश के लिए बनाएंगे। अब निश की बात कर लेते हैं दोस्तों। देखो अगर कोई कस्टमर निश बेस पे कोई प्रोडक्ट खरीदना चाहता है, डेफिनेटली वो टीवीएस जैसे प्रोडक्ट मतलब कंपनी से नहीं खरीदेगा। ये एक फैक्ट है, शायद आप इस पे अग्री करोगे नहीं करोगे। क्या होता ना दोस्तों, टीवीएस कभी भी जाना नहीं गया है फॉर प्रीमियम प्रोडक्ट्स या फिर निश प्रोडक्ट्स। ओके, आपको याद होगा एक कार था किजाक्सी, हाँ वो एक था, एंड then grand Vitara भी जब मतलब बहुत सालों पहले, अगर दस पंद्रह साल, I think दस साल दस पंद्रह साल तो हो गया होगा, वो टाइम पे जब लॉन्च किया था तब पता है वो प्रोडक्ट्स बहुत अच्छा था। किजाक्सी जो कार आज भी मैं देखता हूँ ना, मतलब वेल डिजाइंड, बहुत सही देखने वाली गाड़ी था, लेकिन तब के डेट पे उसकी जो प्राइसिंग था वो जस्टिफाई नहीं कर रहा था on a brands point of view, कि लोग कभी एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे कि यार मारुति सुजुकी में ऐसी गाड़ी आएगा और मारुति सुजुकी के लिए इतना पैसा देना क्या है। मतलब तब अगर बीस लाख भी हो रहा था, जैसे आज के डेट पे अगर देखो कि बीस लाख में क्या आता है, बहुत ज़्यादा कुछ बड़े गाड़ियाँ नहीं आता है, सब तीस लाख पैंतीस चालीस ऐसे हो चुका है। आज के डेट पे वो एक्सेप्टेंस आ चुका है, लेकिन डाउन the line जो दस पंद्रह साल पहले मैं बोल रहा हूँ वो टाइम पे लोगों को लगता था यार मैं इतना पैसा देके मैं स्कॉडा वोडा ले लूंगा, लेकिन मैं मारुति या सुजुकी का नहीं लूंगा। एग्जैक्टली सेम थिंग यहाँ पे भी होगा। अगर कल मान लो कि बीएमडब्ल्यू सेम स्कूटर को पाँच लाख पे भी लॉन्च करेंगे तब भी लोगों को लगा कि यार एक ब्रांड वैल्यू है, उसमें बीएमडब्ल्यू की लोगो लगा है, मैं पाँच लाख दूंगा, I don't like any performance, मुझे चाहिए नहीं, छोटा सा परफॉर्मेंस भी चलेगा बट I will pay. या फिर डुकाटी लॉन्च कर लिया बोल देगा कि यार आठ नौ लाख की स्कूटर, तब भी आप देखोगे बहुत सारे लोग खरीद लेंगे, क्योंकि वहां पे ना एक ब्रांड ओनरशिप का एक प्राइड फीलिंग भी आता है। देखो ये प्रैक्टिकल चीज़ है, हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते कि TVS is an Indian company, हम लोग क्यों बाहर कंपनी से कंपेयर करें। देखो पॉइंट वही है कि जब एक बायर खरीदता है वो सब कुछ देखता है। तो एक टीवीएस का एक्सपेंसिव प्रोडक्ट लोग लेके कोई भी प्राइड फैक्टर लोगों को नहीं मिलेगा कि मैंने एक प्रीमियम या फिर एक निश प्रोडक्ट खरीदा है। सो दैट्स ऑलरेडी there, तो उसकी वजह से वो नेगेटिविटी डेफिनेटली आएगा। Now coming down to the performance part of it, अब आप अगर बोल रहे हो कि हमारा जो स्कूटर है बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस दे रहा है, but we have we are limiting it to the city, क्योंकि हमारे पास Range नहीं है तो सिटी के अंदर ही आपको चलाना है। उस केस पे मुझे आप एक बात बताइए, ओला और जो एथर है, ओला को तो मैं उतना ज़्यादा पसंद पर्सनली नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि कोई भी प्रोडक्ट में थोड़ा सा एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है एंड उनको थोड़ा टाइम लगेगा और एक्सपीरियंस मतलब हैंडल करके थोड़ा प्रोडक्ट को और बेटर करने में। But Ather as a company I am really proud of them. दो कंपनियों का मैं बहुत ज़्यादा मुझे मतलब पर्सनली अच्छा लगता है, एक Ultraviolette because extraordinary product उन्होंने निकाला, even though it is expensive but आप उसकी लुक्स देख लो, हर तरह से देख लो, एंड that's a startup जो कि स्क्रैच से बना है। सिमिलरली एथर, ये लोग स्क्रैच से एक प्रोडक्ट को डिजाइन करके डेवलप किए हैं इंडिया पे, एंड फ्रॉम स्क्रैच एक स्टार्टअप के लिए बहुत बड़ी बात होता है। तो एथर का जो मैं बात कर रहा था, इनके पास खास करके एक्सपीरियंस बहुत हो चुका है, इसलिए आपके भी देखें ना, देखो एथर का ऐसी चीज़ है कि वो सौ चीज़ें प्रॉमिस नहीं करता है, लेकिन जो पाँच छः चीज़ें या दस चीज़ें प्रॉमिस करता है वो अच्छी तरह से करते हैं। तो इसीलिए personally I have lot of soft corner for that brand. तो वो है। तो आप मुझे खाली ये बता दो कि एथर से ज़्यादा परफॉर्मेंस हमें सिटी में चाहिए क्या? जैसे बैंगलोर जैसे सिटी हो गया, मुंबई हो गया, जो जो बड़े बड़े सिटी हैं आजकल इसमें बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, आपको कहीं एक स्ट्रेच मिलता नहीं है कि आप जीरो टू फोर्टी या zero to sixty speed test करोगे, वो होता ही नहीं है क्योंकि आपको उतना गैप मिलता नहीं है। तो ये सब के लिए तो यार हमारे पास जो एथर या ओला जो भी है वो सब वही price bracket of like one point six, one point seven जो भी प्राइस आता है, I think they absolutely justify. Range भी ऑलमोस्ट इससे थोड़ा कितना बीस किलोमीटर कम रहेगा, एंड परफॉर्मेंस में अगर देखोगे बहुत ज़्यादा हेल एंड हेवन डिफरेंस नहीं है, तो उतना परफॉर्मेंस तो आप आधा प्राइस प्राइस में आपको मिल रहा है, then why would you spend that extra money just because of the look? I think it doesn't make sense. Now coming down, अगर वैल्यू फॉर मनी एस्पेक्ट पे देखेंगे, पर्सनली अगर मुझे आप पूछोगे या मेरे जैसे कोई इंसान रहेगा वो कम से कम सोचेगा कि यार मेरे पास अगर एक अच्छी स्कूटर है, I would definitely यार जैसे फॉर एग्जांपल आपको बोल दिया कि अल्ट्रा वायलेट, अल्ट्रा वायलेट की मुझे देखो नो डाउट कि इट्स एन एक्सपेंसिव बाइक, लेकिन आप ये सोचो कि सबसे बड़ा बैटरी पैक के साथ आता है, पावर टॉर्क सब कुछ ज़्यादा है, Range बहुत ज़्यादा है, उसमें कम से कम जैसे मेरे दोस्त के पास अल्ट्रा वायलेट है, he was saying कि 220 230 तो उसको Range आ जाता है जब वो हाईवे राइड पे जाता है। तो उसमें कम से कम मैं सिटी से बाहर एक ब्रेकफास्ट राइड तो कर सकता हूँ कि अगर अल्ट्रा वायलेट का मैंने एक, मेरे पास एक बाइक है, I know it's an expensive product but I know कि उसका ballistic mode you should try. किसी ने अगर चलाया नहीं होगा I think you should try once. उसमें आपको जो परफॉर्मेंस देता है ना, आपको खुद से फील होता है कि यार you have invested your money on a better product. At least वो तो है कि बेटर प्रोडक्ट पे इन्वेस्ट किए। प्लस जैसे मैंने बोला था कि Range, अगर 220 की Range है यार, हमारी ब्रेकफास्ट राइड्स कितना रहता है, 60-70 किलोमीटर रहता है सिटी से, तो जाना आना मिला के 140 150 हो जाएगा। You happy and you don't have that anxiety issues कि यार मैंने मतलब कहीं बैटरी खत्म हो जाएगा, एक चार्ज किया और वो राइड तो आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो एटलीस्ट कुछ तो वो करता है। लेकिन ये स्कूटर आप मुझे बताओ कि मैं परफॉर्मेंस का लेके आचार बनाऊँ क्या, ये बताओ कहाँ मतलब यूज़ कर सकता हूँ। जब ये रेस्ट्रिक्ट मुझे कर रहा है सिटी के अंदर, तो फिर तो मुझे लग रहा है कि यार जस्टिफाई नहीं कर रहा है। अब अगर मुझे उतना पैसा खर्च करना है, then what I would personally do is I buy Aerox. आपको पता है कि मैंने एरोक्स के साथ जो है नॉर्थ ईस्ट ट्रिप किया, कम से कम it's a very capable scooter, performance भी बहुत अमेजिंग है एंड फीलिंग भी अच्छा है वो स्कूटर चलाने में। सो मैं एक एरोक्स खरीद लूंगा जिसका कॉस्ट 175, 185 के आसपास हो गया, बाकी जो 1,20,000 मेरे पास बच रहा है, I will fuel it up. मैं पूरा वो एक लाख बीस का फ्यूल इसमें डालूंगा ना, तो तब भी यार मुझे लग रहा है 10 साल में मेरा उतना फ्यूल खत्म नहीं होगा, क्योंकि यार स्कूटर में आप कितना फ्यूल डालोगे, तो वो है बात। I think overall देखने से थोड़ी सी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि प्रोडक्ट जो है ना ठीक तरह से सोच समझा के नहीं किया या फिर जल्दबाजी में लॉन्च हो गया, ऐसा कुछ हो गया। मुझे ना पर्सनली आपको बताता हूँ एक चीज़, मुझे टीवीएस के बारे में थोड़ा ये फील हो रहा है कि शायद इनकी ना मैनेजमेंट कुछ तो मतलब बदल गया है, शायद वो डिजाइनिंग टीम या मतलब डेवलपमेंट टीम कोई टीम से बदल गया है, क्योंकि पिछले कुछ प्रोडक्ट्स अगर आप देखोगे ना बहुत सारे रॉन्ग डिसीजंस काइंड ऑफ लेते हैं। जैसे पहला रॉनिन देखो, रॉनिन के केस पे भी इनके पास एक अच्छा अपॉर्चुनिटी था, लेकिन इन्होंने क्या किया, एक हाफ बेक्ड प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया। रॉनिन आपको मार्केट में बिल्कुल नहीं दिखता है। देखो दोस्तों, मैं या आप कितना भी बुरा भला जो भी ऑनलाइन में बोल दे, फाइनली जब प्रोडक्ट मार्केट पे नहीं दिखता है एंड स्पेशली जब प्राइसिंग प्रोडक्ट की बहुत ज़्यादा नहीं है तब भी वो मार्केट पे नहीं दिखता है, तब जो है आपको कहीं ना कहीं फील होता है कि यार प्रोडक्ट में कुछ ना कुछ खामियां हैं। तो इनकी ये प्रॉब्लम हो गया है, रॉनिन के साथ ये हो गया, ये भी अब ये स्कूटर के साथ ये जैसे मैंने टाइटल पे डाला है, एक्चुअली मैंने सुबह एक पोस्ट किया था, वहाँ पे ही पहला एक मतलब व्यूअर था जिसने कमेंट, कमेंट किया कि डीओ है। मैंने फिर सोचा यार डीओ क्या होता है, मैंने जाके सर्च लगाया, DEAD ऑन ARRIVAL, यह एग्जैक्टली वही चीज़ है। मतलब कि प्रोडक्ट लॉन्च हुआ वो हुआ नहीं और ये खत्म हो गया वैसे। क्योंकि देखो दोस्तों, ऐसे हमने बहुत सारे प्रोडक्ट्स को देखे हैं जो कि मिजरेबली फेल हुआ है। आपको याद होगा कावासाकी के जो वर्सेस 300 था, it was an amazing bike, मतलब मेरा बहुत फेवरेट बाइक था क्योंकि ट्विन सिलेंडर था, अच्छा खासा पावर टॉर्क सब कुछ सही था, स्मूथ इंजन था और स्पोक व्हील के साथ, एल्यूमिनियम स्पोक व्हील के साथ आता था। It was a that could have been like called as a niche product, क्योंकि क्वालिटी भी था, अच्छा था, बस उसकी प्राइस जो है 5.5 लाख हो गया था वो टाइम पर। ट्विन सिलेंडर की मोटरसाइकिल था। आप बिलीव नहीं करोगे, बहुत सारे लोग ना डे वन से उनके माइंड में सेट हो गए ये तो एक्सपेंसिव मोटरसाइकिल, ये नहीं हो पाएगा। एंड फाइनली वही होगा कि कंपनी ने बोलने लगा कि यार ये हमारी निश प्रोडक्ट है, हम बहुत ज़्यादा टारगेट नहीं करते हैं। Whereas if you see Kawasaki की बाकी सारे जितने सारे बाइक्स है जनरली वो वैल्यू फॉर मनी है। आप उसको अगर कोई और ब्रांड के साथ कंपेयर करोगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको देता हूँ C B six fifty R, मतलब उसकी प्राइस जो है करीब करीब 11-12 लाख के आसपास पहुंच गया है। जबकि आप देखोगे कावासाकी की जो Z nine hundred है, एनी डे बेटर बाइक है C B six fifty R से, एंड उसकी प्राइसिंग ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो कावासाकी जनरली प्राइसिंग के लिए अच्छा रहता है, लेकिन वो प्रोडक्ट जो है अच्छा नहीं चला एंड फाइनली वो प्रोडक्ट जो है इंडिया से निकल भी गया। Similar thing also happened with the G S three ten, जो आपका, अ, अ, बी एम डब्ल्यू की जी एस थ्री टेन है। जब ये लॉन्च हुआ बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव प्राइस पर लॉन्च हो गया, फिर लोग बोलने लगे यार ये तो एक्सपेंसिव है। इवन दो उसके साथ BMW की लोगो अटैच था, तब भी लोगों ने बोलने लगा कि यार ये तो एक्सपेंसिव है, ये एक्सपेंसिव है। अब उस बाइक का क्या हुआ पता है, लॉन्च होने के टाइम पे एक हेटरेड काइंड ऑफ लोगों का आ गया कि यार ये तो एक्सपेंसिव है। एंड उसके बाद फिर वो बोलते हैं ना कि यार आइसिंग ऑन the cake, जब इनकी सर्विस शुरू हुआ फिर लोगों ने अपने सर्विस एक्सपीरियंस डालने लगा, वो भी एक्सपेंसिव लगने लगा लोग, तो काइंड ऑफ लोगों के दिमाग में बहुत खराब इंपैक्ट कर दिया, और जिसके वजह से BMW को फिर बाद में प्राइसिंग को रीएडजस्ट करना पड़ा एंड then कम करना पड़ा। उसके बाद जाके वो मोटरसाइकिल एक्चुअली अच्छे बिकने लगा। तो ऐसे होता है, अगर बड़े ब्रांड के साथ, मतलब जो बड़ा लोगो वाला ब्रांड उनके साथ हो रहा है तो डेफिनेटली ये चीज़ टीवीएस के साथ भी होगा। एक और ब्लंडर मैंने एक्चुअली जो फील किया था कुछ महीनों पहले, जब टीवीएस ने अपना बना बनाया एक बढ़िया प्रोडक्ट जो है आर, जो आर आर थ्री टेन है, उसको डायरेक्टली BMW को सौंप दिया कि ये लो भाई हमारे पास एक बढ़िया प्रीमियम सा प्रोडक्ट है, आप इसको ले लो, अपना लोगो लगा के बेचो। I feel कि यार it was a wrong decision. I am sure कि इसके वजह से इनका बहुत सारा सेल्स भी डेफिनेटली हिट हुआ होगा, क्योंकि आप जस्ट इमेजिन करो सेम बाइक अगर आपको BMW लोगो के साथ आता है, बहुत सारे लोग ना सोचते हैं कि यार मैं एक प्रीमियम लोगो के लिए और चालीस पचास हज़ार एक्स्ट्रा दे दूंगा, but I will go for a BMW, क्योंकि मुझे थोड़ा सा निश मिलेगा कि मैं भी I am also a part of BMW group and I can ride with BMW fellows and all that. तो वो थोड़ी सी वो लोगों को एक दिमाग में रहता है कि यार कुछ तो बेटर मिलेगा। सो I think ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि टीवीएस एज ए कंपनी बहुत सारे गलतियां शायद रिसेंट टाइम्स में कर रहा है। अब इन्होंने देखो जैसे ये स्कूटर है, सिंपल सा स्कूटर का लॉन्च जो इन्होंने दुबई में कर लिया और बुर्ज खलीफा में पूरा चला रहे, ये सब में जितना सा पैसा खर्च हुआ होगा इनको लग रहा होगा भाई अभी तो कस्टमर को चार्ज करना है, एक तो आप निश प्रोडक्ट बना रहे हो, आप कस्टमर के ऊपर पूरा भारी पड़ गए सारे मार्केटिंग एक्सपेंसेस भी। लेकिन point at the end of the day ये है कि यार इंडिया एज ए कंट्री अगर आप देखोगे बहुत प्राइस सेंसिटिव है, मतलब लोगों को सस्ती चीज़ें नहीं चाहिए, लोगों को बेसिकली जो जस्टिफाई कर पाएंगे वैसा प्रोडक्ट चाहिए। एंड खास करके जब वो एक इंडियन ब्रांड मतलब ब्रांड की कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उनमें ये कैलकुलेशंस बहुत ज़्यादा करने लगते हैं कि यार ये तो यही बनता है, इसका एक्सपेंसिव ये क्यों होगा, कोई प्रोडक्ट आप उनको सेम प्रोडक्ट आप इंपोर्ट करके कोई दूसरा लोगों से दिखा दो तो वो लोग सात आठ लाख भी पे कर लेंगे, उनको लगे यार ये तो BMW है, अब मैं निश मतलब स्कूटर एक चलाऊंगा BMW लोगों के साथ, जो भी लोग देखेंगे अरे BMW ने ऐसा स्कूटर निकाला है, तो ऐसी है, तो ऐसी बात तो फीलिंग की बात है दोस्तों। सो ये ओवरऑल मेरा ओपिनियन है, आपका क्या ओपिनियन है डेफिनेटली आप लोग बताइए कमेंट्स में, what do you feel about this. I understand कि अगर देखो इस स्कूटर पे मेरा प्रॉब्लम कभी भी नहीं होता, अगर इसकी Range मान लो 220, 230 या 250 के आसपास होता है, कम से कम मेरे दिमाग में ये तो रहता है चलो ठीक है यार इसमें बढ़िया परफॉर्मेंस है, सिटी से बाहर निकलते हैं और थोड़ा सा हाईवे पे चाहे 100 के ऊपर वो ना जाए, हमें टॉप स्पीड की भी कोई टेंशन नहीं है, लेकिन Range एक रहने से क्या है ना, Range एंग्जाइटी नहीं रहेगा और कम से कम मैं कि यार नंदी हिल्स तो जा सक, जा सकता हूँ। हर सिटी में अगर देखोगे 50-60 किलोमीटर के अंदर बहुत सारे ऐसे, अम, मतलब ब्रेकफास्ट राइड्स होता रहता है, एटलीस्ट वो तो कर पा, करके आ पाओगे, लेकिन दिक्कत यहीं पे हो गया। अच्छा एक चीज़ के बारे में हम लोगों ने बात करने भूल गया, तो वो है डिस्प्ले।
इसमें एक्चुअली सबसे बड़ा डिस्प्ले आपको मिलता है। लेकिन आप एक चीज़ आप प्रैक्टिकली सोचो कि आप स्कूटर चलाओगे उसमें क्या वीडियो यूट्यूब लगा के ये करोगे, ये प्रैक्टिकल है क्या? ऑलरेडी गाड़ियों की जो कंपनी है वही वो चीज़ें मतलब अलाउ नहीं करते हैं। अगर आप देखोगे कोई भी कार कंपनी है वो लोग भी अलाउ नहीं करते कि आप कहीं किसी तरह की वीडियोस देख सकते हो स्क्रीन में। एंड टीवीएस ने जो ये चीज़ें को जो है इंटीग्रेट कर दिया, I am sure कि कुछ दिनों के बाद गवर्नमेंट ही कोई रूल निकाल देगा कि यार इसको बैन करो, क्योंकि ऐसी चीज़ें ये जो यार ऑब्वियस सी बात है डिस्ट्रैक्शन है यार। स्कूटर पे आप जब हो, स्कूटर राइड कर रहे हो, चाहे कोई भी स्पीड पे चलाओ, ऐसी कोई चीज़ अगर आपको दिख गई है तो बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन है। टू बी ऑनेस्ट मैं तो इनफैक्ट जो कार में भी बड़े बड़े जो स्क्रीन आ रहा है मैं उसके भी बहुत खिलाफ हूँ। मुझे लगता है कि जितना सिंपल रहेगा सब चीज़ें सही है, क्योंकि देखो आप कभी कार ड्राइव कर रहे होगे और सौ डिफरेंट चीज़ें आप देख रहे होगे, उसमें डिस्ट्रैक्शन तो होता ही है, किसी ना किसी का तो नुकसान इसमें होता होगा, हमें पता नहीं चल रहा होगा लेकिन किसी ना किसी का एक्सीडेंट होता होगा, कुछ ना कुछ होता रहेगा। अब उतना बड़ा स्क्रीन आप स्कूटर पर लगाना मतलब लॉजिकली नहीं है। ये एक्चुअली क्या पता जो हम लोग जैसे जिम पे जाते हैं ना, ट्रेडमिल है, ट्रेडमिल पे उतना बड़ा मतलब स्क्रीन लगा तो फिर भी सही है, मूवी वूवी लगा लो, आप वॉकिंग करोगे, क्योंकि कम से कम आपके रास्ते में कोई नहीं आएगा। आप गलती ये कर सकते हो कि इधर उधर गए गिर जाओगे अलग बात है, लेकिन किसी से टकराओगे नहीं। स्कूटर में ये सब चीज़ें टोटली इलॉजिकल है। I think ये भी लग रहा है कि यार pricing को जो जस्टिफाई करने के वजह से बस कुछ ना कुछ तो दिखाना है, इसलिए बहुत सारे ऐसे जैजी थिंग्स जो है दिखा रहा है टीवीएस और कुछ नहीं। तो ओवरऑल मेरा फीडबैक जो ये है, मेरा ओपिनियन इस स्कूटर के बारे में ये है। आप लोगों का क्या ओपिनियन है डेफिनेटली बताइए कमेंट्स में। सो डेफिनेटली मैं भी जानना चाहूँगा कि आप लोग क्या सोचते हो स्कूटर के बारे में। So that's all about it friends, thank you so much for watching this video. उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा थम्स अप दे दीजिए। बाकी टेक केयर, मिलेंगे फिर से नया वीडियो में। Bye bye.